farrukhabad के मोहल्ला खटकपुरा में एक स्थल है जहां कभी पतंग उड़ाने के लिए मांझा सूता जाता था, सुतहट्टी कहलाता है। यही लगभग आमने सामने दो महलों का निर्माण सन 1800 के आसपास किया गया होना चाहिए। इनमें से एक जो शुरुआती दिनों में सोने चांदी के मुलमों से सजा था। इस महल में आखिरी बार भूतपूर्व चैयरमैन नगर पालिका नवाब हैदर जान साहब का निवास स्थान था। कहते हैं ये जर्जर हो चुका था। इस संपत्ति को बीजेपी के किसी अधिकारी ने खरीदा था। यह अनधिकृत संपत्ति के अंतर्गत नहीं आता। शहर में ऐसी अनेकों जर्जर संपत्तियां हैं तो फिर इस संपत्ति पर ही हाथ क्यों रखा गया? ऐसा क्लेम जनता के बीच किया गया है, लेकिन यह सत्य है कि ये महल जर्जर था, इसका तोड़ा जाना जरूरी था। वैसे farrukhabad महलों का शहर है, कभी यहाँ कुल तीस से अधिक महल व किले हुआ करते थे। इसका अपना लंबा इतिहास है। मोहम्मद खान बंगश और आमेर के राजा जय सिंह आपस में दोस्त थे। कला प्रेमी होने के कारण मोहम्मद खान पर राजस्थानी आर्किटेक्ट तथा शेखावटी हवेलियों का स्पष्ट प्रभाव था। यही कारण है कि farrukhabad में नवाबी बिल्डिंगों व महलों के निर्माण में शेखावटी व लखनवी कला का अनूठा संगम हवेलियों में झांका जा सकता है। हम अपने हेरिटेज को संभाल कर नहीं रख सके, क्योंकि संरक्षण के अभाव में यहाँ के महल, विश्रातें, मंदिर, मस्जिद व मकबरे खंडहर हो गए या भूमाफियाओं द्वारा कब्जा लिए गए। कभी farrukhabad रियासत में कुल तीस से अधिक महल व किले हुआ करते थे। मोहम्मद खां ने अपने बैंटों कायम खां व अहमद खां के लिए मौजा अमेठी में व भिकमपुरा में दो किले बनवाए थे। कायम खां की मृत्यु के बाद इसमें उसकी विधवा बीबी व बहन दौलत खातून रहा करती थी। अहमद खां ने उजड़े farrukhabad को एक बार फिर आबाद करने के लिए पक्के मकान, नए बाजार व नए महल बनवाना शुरू किया। इनमें खास महल जिसमें अठारह सौ उनतालीस तक बीबी अच्छम मुजफ्फर जंग रहती थी। मुबारक महल व सलावत महल बनवाए जो शहर के बीचों बीच मोती मस्जिद के पीछे थे। सलावत महल के दरवाजे व छत सोने की मुलमाकारी से जड़े थे। शेखावती आर्किटेक्ट व लखनवी कलाकारी महलों का आकर्षण था। दीवान खाना मुबारक महल में था। अठारह सौ उनतालीस तक बीबी विलायती बेगम इसमें रहती थी। आज इस महल में गवर्नमेंट हाई स्कूल चल रहा है। बुलंद महल जो कच्चा बना था उसको पक्का बनवाया। अठारह सौ सत्तावन व अठारह सौ अट्ठावन में अंग्रेजों ने इस बुलंद महल को तोपों से उड़ा दिया था। यही आज टाउन हॉल है। त्रिपोलिया चौक में एक बाजार का निर्माण कराया जिसे कटरा अहमदगंज कहा गया। आज इसे गोटा वालों का हाथा कहा जाता है। इसके अलावा फतेहगढ़, विशुनगढ़ व तिरवा में किले थे। फतेहगढ़ किले में राजपूत रेजिमेंट सेंटर है। तिरवा किले में डीएन डिग्री कॉलेज चल रहा है। विशुनगढ़ का किला समाप्त प्राय हो चुका है। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबा दें।